ब्यूरोक्रेसी से जुड़ी हुई बड़ी खबर के साथ तो लोग से बचुनाफ से पहले हुआ है बड़ा फेर बदल 165 आरेस अधिकारी को हुआ है ट्रांसपर तीन आईपेस अधिकारों का भी ट्रांसपर किया गया है भजलाल सरकार ने किये 236 आरेस अधिकारों के तबा हुए हैं तीन आईएस हैं और तीन आईपेस अधिकारी हैं जिनका चांसपर हुआ है 236 आरेस अधिकारों के भी तबादले किये गए है तो लगतार तबादलों का सिलसला ज़ारी है से पहले भी ये महतपूर्ण जानकारी एंडिटी विराधसान ने आप तक पहुचाई थ था विभाग में फिर बदल किया गया था और इसी कड़ी में एक और बड़ी खबर ये कि 236 आरेस तीन आईपेस अधिकारी और 165 आरेस अधिकारों का किया गया है तबादला जदा जानकारी के साथ आयोगी अरुन हर्ष इस वक्त मेरे साथ मौजूद है उनिक अरुखों कर लेते हैं तो लोगसभा चुनाफ से पहले अरुन हर्ष एक बड़ा फेर बदल ब्यूर्यक्रेसी में कि अमने अगर बात की जाए जिस से पिछले जिनों 22 फाहर के बासमारे लोग लगा दिगे घी लेकिन और कियों उन्मिल साथ आयों का कर दांख से में तंज क संस्वी स्वानों की स्वान मज्ध की निकाली जा रही का रही है पता नहीं चलता इसी कड़ी में ये कह सकते हैं तीन IPS जो है उनका भी तबादला वापिस निर्स्त किया गया दूसरी जगह लगा गया तो कह सकते हैं तबादलों की लंबी एक फैरिस्त है जिसको लेकर लोकसभा चुनाव से पहले BJP है जो अपने इस तर के जो अधिकारी है उनको लगाना चाहती है तो चुनाव से पहले कानून वस्ता को मजबूत करना यही महत्रपूर उदेश्वे इस तबादलों के पीछे का अरुनर्श मनी मैं बताना चाहूँगा जिस तर से तबादलों से पहले है यानि की पूर्म में जो आचार सहीता लगी थी तब चुनाव आएक के निर्देश के बाद अधिकारी हटाए गे थे लेकिन विदान सबाद चुनाव में जिस तरह से बीजेपी को उम्मीद थी उतनी सीटें नहीं मिल पाई थी और कुछ कार्य करताओ की नाराज की थी कि अधिकारियों को लेकर अब लोग सबाद चुनाव है उससे पहले उन तमाम अधिकारियों को खटाए जा रहा है जिनक चुनाव जीतने के पढ़नाम आने के बाद में जैसे विदाएक अपने अपने सेत्रह में गए तो वो अधिकारियों को कहते हैं नजर आये थे या तो अपनी कारी पढ़नाली सुदार ले नहीं तो आने वाले दिनों में ट्रांसफर कर दिये जाएंगे और वोई कि योजनों को जमीन पर उतारने का काम करने वाले अधिकारियों का इस्तानांतरन किया जाता है और यही कारण से उनके इस्तानांतरन किये गए हैं और इस ट्रांसफर के जरी अधिकारियों को संदेश देने की कोशिश भी और उन्हर्च की गई है क्या और क्या लगता है कि क्योंकि लगतार हम देख रहे हैं इससे पहले एक बड़ी सूची साज़क की गई थी अधिकारियों की ट्रांसफर की और एक और सूची अब सामने आ तो इससे पहले सरकार चाहते है कि ट्रांसफर्स के जो काम है उस पर रोक लगे उससे पहले वह सुची पूरी निकाल ली जाए।